जाने की जरुवत होनी उस हद तक जाएंगे लेकिन कुल भूशन जादाओ को हम बचाएंगे कुल भूशन जादाओ इंडिया नवी के रिटारिड आफसर थे एरान के चावाहार में वो एक छोटे बिजनस्मैन थे बराबर उनका चावाहार से तेहरान तेहरान से चावाहार आना जाना होता था उसी वीज पाकिस्तान की शेक्रोटी एजनसी ने उनको किड्नाइब करिया और किड्नाइब करने के बार पाकिस्तान की अथार्टी ने यूँ प्रेस कांफरंस की है उस प्रेस कांफरंस में यह कहा है कि कुल भूशन ज्यादों के पास वैली इंडियन पासपोर्ट है तो मैं समझता हूँ कि यदि कुल भूशन ज्यादों यदि स्पाई रहे होते जासूस रहे होते तकम सकम अपने पास वैली इंडियन पासपोर्ट वह न रखते लेकिन फिर भी उनके साथ वहां की आर्वी कोट ने जो कुद भी किया है उन्हें लाइफ सेंटन से वार्ड किया है इस से पाकिस्तान के अप्रोज को भारत की सरकार पुरा भारत इसे कंडम करता है और जहां भी जरुवत होगी और मैं मानता हूँ कि जो कुद भी हुआ है यह एक प्रकार का प्री प्रांट मर्ड इसे मैं मानता हूँ करने की कोशिश की जा रहे हैं लेकिन किसी हग तक जाएंगे लेकिन हम लोग कुल भूसन जादों को बचाएंगे एक पाकिस्तान का इलाज क्या है आपकी नजने तो वक्त बत लाएगा पाकिस्तान का क्या क्या इलाज है वैसे सपीकल स्ट्राइक जब होई थी तो एक संगेट तोंगे वोने देही दिया थे पत्थरबास जो देश के दुश्मन बने बैठे हैं और कश्मीर में हालात ऐसे पैदा कर रहे हैं उनसे निपटने की आखिर अनीति क्या होगी क्योंकि ये रुप नहीं रहा है एंकाउंटर तक में वो बीच में आ रहा है एंकाउंटर मतलब आतंकियों को मारने के लिए सेना जा रही है वो बीच में दीवार बढ़कर खड़े हो रहे हैं उनसे कैसे हम डील करें क्योंकि सरकार ने कोट में कहा है कि पैलेट गंस हमारे लिए जरूरी है क्या आप अभी भी मानते हैं कि पैलेट गंस जरूरी है पहले तो मैं ये क्लिरफाई करना चाहता हूं कि कोई भ बढ़ेंगे चाहिए जैशे बढ़ेंगे कास्वीर के हालां बढ़ेंगे इतना ही मैं कह सकता हूं जहां तक पैलेट गं का सवाल है मैं कास्वीर वैदी में जिस समय अर्रस्ट चला था उसमय दीन बार मा गया था और एक बार तो आल पार्टी डेलिगेशन को लीड करते वां भी लोगों से हमारी बाचीत हुई थी उसमें मैंने कहा था कि पैलेट गं का हम कोई एक अल्टर्नेटीव देए और पावाशेल दिया भी लेकिन पावाशेल का भी प्योग होता है कोई रास्ता सेस्ट नहीं बज़ता है तो आपको सेगुर्टी फोर्सस की देवानों की जाए कि वह कबर के बीचे ही वह बुली लगी